हैलो दोस्तों Ncert Aim Point में आपका स्वागत है। और आज हम बात करने वाले हैं जैसे कि polytechnic ubter का कल पेपर है, उसके ऊपर Mathematics का जो Appliedmathematics फर्स्ट है आपका, उसके मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन मैं आज लाया हूं। उसको आप आराम से बैठकर हर एक क्वेश्चन को अच्छी तरीके से आपको समझना है। और इससे पहले मैं, मैंने अब तक आपका परमुटेशन और, अ, जो कॉम्बिनेशन है वो कंप्लीट कराया है। एक बाइनोमियल, अ, थ्योरम है वो आपका कंप्लीट चैप्टर है। आंशिक भिन्न यानी पार्शियल फ्रैक्शन है वो कंप्लीट कराया है। सारणिक में आपका एक रूल होता है Cramer rule, very very most important, जहां से क्वेश्चन आते हैं। इसमें से फिर मैंने ए इनवर्स कैसे निकालते हैं वो भी मैंने समझाया हुआ है, ठीक है। बाकी इससे आगे जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो मैं आपके लिए लाया हूं। बहुत सारे क्वेश्चन है तो, और सभी के क्वेश्चन, सभी ऐसे क्वेश्चन है जो एग्जाम में आपके सेमेस्टर में आए हुए हैं या उनके जैसे ही यदि, अ, डिजिट बदल दी जाएगी, नंबर्स बदल दिए जाएंगे, बाकी क्वेश्चन उसी बेस पर रहने वाला है। तो आपको आराम से शिद्दत के साथ क्वेश्चनों को समझना है। क्रेमर रूल हो गया आपका, इनवर्स कैसे निकालते किसी भी मैट्रिक्स का वो मैं पहले से बता चुका हूं, तो आपको प्रीवियस वीडियो आपको देख लेनी है प्लेलिस्ट में जाकर, ठीक है। तो आज हम बात करते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक्स से जो भी क्वेश्चन है, क्वेश्चन वन से स्टार्ट, हर टॉपिक के ऊपर मैंने मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन लिए हैं। तो क्वेश्चन है sine twenty degree into sine forty degree sine sixty degree into sine eighty degree equal to prove करना है थ्री बाई सिक्सटीन, ये प्रूव करना है। तो सबसे पहले अपन ने क्या लिया, लेफ्ट हैंड साइड ली, sine twenty degree sine forty degree sine sixty degree sine eighty degree. हम ये जानते हैं कि साइन सिक्सटी डिग्री की यानी साइन साठ की वैल्यू क्या होती है, रूट थ्री बाई टू होती है, उसको मैंने बाहर लिया। अब इसमें से तीन बचे हैं, एक दो तीन, इनमें से जो भी एंगल छोटा होगा उसको बाहर ले लेना है और जो इनसे बड़े होंगे उन दोनों को सीक्वेंस वाइज में लेना है, साइन फोर्टी डिग्री और साइन एट्टी डिग्री, राइट। इसके बाद आपको क्या करना है, root three by two sine twenty degree आपको दो से मल्टीप्लाई कर देनी है, दो से ही आपको डिवाइड कर देना है, ठीक है। यहां से इस वन बाई टू को जब आप इधर मल्टीप्लाई करोगे तो रूट थ्री बाई फोर आएगा और साइन ट्वेंटी डिग्री ऐसे ही हो जाएगा। तो आपके पास टू साइन फोर्टी डिग्री और साइन एट्टी डिग्री बचा। अब टू साइन फोर्टी डिग्री और साइन एट्टी डिग्री, इसका फॉर्मूला क्या होता है, इसका फॉर्मूला होता है sine, uh, two sine A sine B का फॉर्मूला होता है दोनों में, याद रखना जब साइन साइन साथ में होंगे तो कोस में फॉर्मूला बनेगा, ये बात आपको अच्छे तरीके से याद रखनी है। Cos A minus B minus cos A plus B, तो शुरू में माइनस फिर प्लस, लेकिन बीच में माइनस और साइन साइन है तो कोस कोस आएगा। तो यहां पर हमने फॉर्मूला अप्लाई किया two sine A sine B, A minus B A plus B, right. अब यहां से इससे आगे चालीस डिग्री में से अस्सी डिग्री जाएँगे तो माइनस के चालीस बचेगा और फोर्टी डिग्री और एट्टी डिग्री वन ट्वेंटी डिग्री होते हैं। अब देखो, कोस यदि एंगल के अंदर माइनस में है, कोस के एंगल में माइनस है तो कोस को माइनस को खाने की आदत है। कोस निगेटिव, कोस पॉजिटिव होता है, यानी माइनस क्या हो जाता है, खत्म हो जाता है। तो हम बोलते हैं कि कोस को माइनस को खाने की आदत है। ये कैसे आया, कब आया, तो यदि आप हायर स्टैंडर्ड की पढ़ाई करोगे ऊपर जाकर तब आपको पता लगेगा। वैसे अलेवेंथ और ट्वेल्थ में ये चीजें समझाई जाती हैं, ठीक है। कैसे आया, इतना टाइम नहीं है हमारे पास, तो आपको याद रखना है, ठीक है। तो कोस माइनस चालीस खा लिया इसने, कोस चालीस बचा और कोस एक सौ बीस बचा हमारे पास। कोस चालीस माइनस कोस एक सौ बीस, आपको याद रखना है cos एक सौ बीस degree equal to minus one by two होते हैं। आपको सभी की सभी प्रीवियस वीडियो देखनी है और इस lecture को भी आपको मिस नहीं करना है। जहां यदि आपकी समझ में ना आए तो व्हाट्सएप नंबर मेरा आपको पता है eight four double seven nine two one two four six, उस पर आप मैसेज करके कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हो। कोस 120 की वैल्यू होती है माइनस के वन बाई टू, तो हमने यहाँ कोस 120 की वैल्यू पुट की, तो कोस 120 की वैल्यू माइनस वन बाई टू होती है, एक माइनस पहले से ही मौजूद है हमारे पास, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। अब जरा ध्यान समझना, हमने क्या किया, इस साइन 20 डिग्री के अंदर मल्टीप्लाई की, तो साइन 20 डिग्री और कोस 40 डिग्री, साइन 20 डिग्री की फिर वन बाई टू के साथ मल्टीप्लाई की। अब इसके बाद हमने क्या किया, इस साइन 20 डिग्री और कोस 40 डिग्री, यहां पर भी साइन ए और कोस बी का फॉर्मूला बन गया, तो टू से मल्टीप्लाई की, टू से डिवाइड किया। अब वन बाई टू यहां पर भी कॉमन है, यहां पर भी कॉमन है, one by two one by two common लिया तो रूट थ्री बाई टू बाहर आएगा तो चार दूनी आठ हो जाएगा। तो ये हमने यहां पर फॉर्मूला शिफ्ट कर दिया, इसकी जगह formula two sine A cos B, तो two sine A cos B का फॉर्मूला क्या होता है, two sine A cos B का फॉर्मूला होता है sine A plus B plus sine A minus B. तो देखो बीस चालीस डिग्री प्लस साइन बीस माइनस चालीस हो गया। इसके बाद बचा हमारे पास वन बाई टू तो बाहर ही ले लिया था, साइन ट्वेंटी डिग्री यहां पर बच गया। इसके बाद देखिए ट्वेंटी और फोर्टी कितना हो गया, सिक्सटी डिग्री हो गया, और बीस में से माइनस चालीस गए, माइनस के बीस बचता है। तो हमेशा याद रखना साइन को माइनस खाने की आदत नहीं है, साइन माइनस को क्या करता है, बाहर फेंकता है कि भाई तेरा कोई काम नहीं है तू बाहर जा, ठीक है। साइन को माइनस बाहर फेंकने की आदत है। आगे देखते हैं root three by two as it is, sine sixty की वैल्यू क्या होती है, रूट थ्री बाई टू होती है। अच्छा साइन को माइनस बाहर फेंकने की आदत, तो माइनस बाहर आएगा, माइनस साइन ट्वेंटी डिग्री और ये साइन ट्वेंटी डिग्री, तो माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, तो कितना बचा हमारे पास रूट थ्री बाई टू, और रूट थ्री बाई टू की रूट थ्री के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तीन, आठ की दो के साथ करेंगे सोलह, और ये आ गई हमारी राइट हैंड साइड। तो I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन में, नेक्स्ट पार्ट पर देखते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको समझ कर चलना है, सही है। अब हमारे पास जो क्वेश्चन आता है कोस पंद्रह डिग्री की वैल्यू और साइन पंद्रह डिग्री की वैल्यू आप कैसे निकालोगे। सबसे पहले आपको फॉर्मूला याद रखना है, कोस टू ए बराबर होता है two cos square A minus one, और दूसरा फॉर्मूला इसका होता है one minus two sine square A. तो हमारे पास ए कितना है, ए कितना है हमारे पास, इसको हमने क्या मान लिया, माना या सपोज कर लिया हमने, सपोज सपोज कर लिया कि ए बराबर कितना है, 15 डिग्री है। तो कोस टू ए का फॉर्मूला क्या है ऊपर से, two cos square A minus one. हमने क्या किया, टू कोस स्क्वायर ए को यहीं पकड़ के रखा, माइनस वन को इधर शिफ्ट किया तो कितना आ गया, one plus cos two A. Two को इसके नीचे लेकर आए तो कोस स्क्वायर ए कितना आ गया, one plus cos two A by two. A की वैल्यू कितनी है हमारे पास, एंगल कितना है पहले क्वेश्चन में 15 डिग्री है, तो कोस स्क्वायर 15 डिग्री। यहाँ पर हम ए की जगह क्या रखेंगे, 15 डिग्री रखेंगे, 15 दूनी 30 हो गया। और कोस 30 कितना होता है, रूट थ्री बाई टू होता है, टू की इधर मल्टीप्लाई करेंगे, two plus root three by four, दो दूनी चार हो जाएगा। और देखना अब इसके बाद ये जो स्क्वायर है, ये जब ये स्क्वायर जब इधर जाएगा तो स्क्वायर रूट बनाएगा और नीचे चार का कितना हो जाएगा दो, तो किसकी वैल्यू आ गई है, कोस 15 की वैल्यू कितनी आ गई, under root two plus under root three by two. I hope आपकी समझ में आएगा। सेम इसी, इसी मेथड से हम किसको निकाल सकते हैं, साइन 15 डिग्री को। उसमें कौन सा फॉर्मूला यूज करेंगे, cos two A equal to one minus two sine square A. बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट आपके लिए हैं जो कि आपके यूबीटीआर में आए हुए हैं या पूछे जा सकते हैं। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर जो थ्री है, क्वेश्चन नंबर थ्री भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार इसी बेस पर और क्वेश्चन भी पूछे गए और ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। पूछा गया है कि टेन थ्री ए माइनस के टेन टू ए माइनस के tan A equal to tan three A tan two A tan A. इसमें से सबसे बड़ा नंबर आप सर्च कीजिए, सबसे बड़ा नंबर कौन है, टेन थ्री ए है, उसको लेंगे। यदि और भी नंबर बड़ा होता तब भी हम टेन थ्री ए ही वाला लगाते फॉर्मूला। तो टेन थ्री ए बराबर क्या होगा, टेन थ्री ए को तोड़ दिया ए प्लस टू ए में हमने, तो tan three A equal to इसका फॉर्मूला क्या होगा, टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला क्या होता है, टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला होता है tan A plus tan B upon one minus tan A into tan B. तो यहाँ से क्या किया हमने, इस one minus tan A tan two A की मल्टीप्लाई इधर टेन थ्री ए में कर दी, इक्वल टू में कौन आ गया, ऊपर वाला tan A tan two A. अब आपस में इनकी मल्टीप्लाई की और उसी तरीके से हमने इसको एडजस्ट, एडजस्ट कर दिया जैसे क्वेश्चन में दिया हुआ था प्रूफ करने में, तो प्रूफ हो गया हमारा ये वाला, ठीक है। अब हम बात करते हैं इस पर, अब हम नेक्स्ट बात करते हैं कॉम्प्लेक्स नंबर जो चैप्टर है आपका, सम्मिश्र संख्या। चैप्टर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसके हर जगह आते हैं। सबसे पहले यदि हम देखते हैं कि आई, आई की पावर यदि 105 है तो आप इसको क्या करो, 105 को आप 4 से डिवाइड करिए, 105 को आप 4 से डिवाइड कीजिए तो कितना आएगा, एक सौ, चार को आप, 105 को आप 4 से डिवाइड कीजिए तो चार दूनी आठ हो गया, 10 में से आठ गए दो, ये बच गया हमारे पास 25, तो चार छिक चौबीस हो गया। रिमाइंडर कितना है, शेषफल कितना है, एक आया, उसी शेषफल को आपको यहां लिख देना है। आई मैं क्या लिख सकता हूं, 105 को मैं क्या लिख सकता हूं, 105 को मैं लिख सकता हूं चार करोड़, देखो चार करोड़ ट्वेंटी सिक्स प्लस वन। देखना कैसे लिखा मैंने 105 को, 105 को मैंने कैसे लिखा, चार करोड़ twenty six plus one, okay. और याद रखना है आपको आई की पावर फोर के हमेशा वन होता है, मतलब चार का जो मल्टीपल होगा उसकी वैल्यू हमेशा क्या होगी, वन होगी। तो आई की four cross twenty six into I की पावर कितनी आ गई, वन आ गई। तो आई फोर का मल्टीपल है ये भाई, फोर क्रॉस छब्बीस। तो जब भी आई की पावर में फोर का कोई गुणज होगा तो उसकी वैल्यू हमेशा क्या होगी? वन होगी। तो इसकी पूरे की वैल्यू क्या हो गई? इस पूरे की वैल्यू हो गई वन। बचा कौन? आई की पावर वन। तो आंसर क्या आ गया? आई आ गया। तो इस तरीके से भी आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। आपको क्या करना है? चार से डिवाइड करना है। चार से डिवाइड करने के बाद जो आप, जिससे आप डिवाइड कर रहे हो, जो आपका भाग फला है, कोसेंट है, उनके आपस में मल्टीप्लाई करनी है और जो रिमाइंडर है उसको प्लस कर देना है। मेन काम होता है रिमाइंडर का। चार का मल्टीपल हमेशा वन वैल्यू होती है तो आपको रिमाइंडर ही लेना है। तो आई की पावर कितनी है रिमाइंडर में? वन। तो आंसर कितना आ गया? आई। ओके, आई को बोलते हैं हम। ये आई हमारे पास जो होता है, मैंने इससे प्रीवियस lecture में मैंने बताया हुआ है कॉम्प्लेक्स नंबर का जो बेसिक है वो भी आप देख लेना। आई फोर होता है आयोटा, ठीक है। और याद रखना आई स्क्वायर की वैल्यू होती है माइनस वन। आई स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है? माइनस वन। ये सब चीजें मैंने बताई हुई है। अब आगे बात करते हैं क्वेश्चन टू पर किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मापांक, मापांक कैसे निकाला जाता है, मतलब मॉडुलस कैसे निकाला जाता है। मान लो कोई सम्मिश्र संख्या है, मान लो हमारे पास कोई कॉम्प्लेक्स नंबर है। देखिए एक्स जो होगा, जो एक्स होगा उसका जो पार्ट होगा वो रियल होगा और वाई का जो पार्ट होगा आई वो इमेजिनरी होगा। तो जब भी हम मापांक निकालेंगे तो जेड का जो मापांक होगा, मॉडुलस होगा, उसके सामने दो हम लट्ठे लगा देंगे, इसको बोलते हैं मॉडुलस यानी मापांक एम्पलीट्यूड। मोड जेड को हम आर लिखते हैं। सीधा सा मोड जेड क्या है कि डिस्टेंस है। डिस्टेंस कैसी है? इस तरीके से डिस्टेंस है। यहाँ कोई पॉइंट है हमारे पास, कोई कॉम्प्लेक्स नंबर है, राइट। तो क्या होगा, एक्स, इसको एक्स को लेंगे यानी रियल पार्ट को लेंगे और फिर इमेजिनरी पार्ट को लेंगे। एक्स का स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मैं बात करता हूं, z equal to one plus i का मापांक यानी मॉडुलस निकालना है, तो जेड का मॉडुलस क्या होगा, मोड जेड होगा, अंडर रूट लगाएंगे, रियल पार्ट ऑफ जेड का square plus imaginary part of z का स्क्वायर, ठीक है। तो एक्स कितना है यहाँ पर, वन है, और वाई कितना है यहाँ पर, आई का जो कोफिशिएंट होता है वही कौन होता है, वाई होता है। तो one square plus one square equal to under root two. I hope आपकी समझ में आया होगा। नेक्स्ट आगे जो है क्वेश्चन थ्री पूछा जाता है कॉन्जुगेट या संयुग्मी कैसे ज्ञात करते हैं, how to find conjugate of complex number. Complex number का कॉन्जुगेट कैसे फाइंड करते हैं। कॉन्जुगेट सीधा सीधा होता है कि कहीं पर आई है, देखना जरा ध्यान से, कॉन्जुगेट जब भी आप किसी भी कॉम्प्लेक्स नंबर का निकालोगे तो आई की जगह आपको माइनस आई रख देना है। हमेशा याद रखना आई की जगह आपको क्या रख देना है, माइनस आई रख देना है। क्वेश्चन है z equal to six i minus three का आपको क्या निकालना है, कॉन्जुगेट अर्थात संयुग्मी निकालना है। तो आप क्या करोगे, देखो कॉन्जुगेट को हम डिनोट करते हैं जेड बार से, ऊपर बार लगाना है आपके, जेड बार इक्वल टू, इसको मैंने सॉरी अभी नहीं, इसको करते हैं हम ऐसे रहने दो, अभी अभी ये क्वेश्चन ही मैंने थोड़ा सा रिप्लेस कर दिया। Minus three plus six i, मैंने माइनस थ्री को पहले लिया, सिक्स आई को। अब मुझे जेड का ना minus three plus six i का मुझे क्या निकालना है, कॉन्जुगेट निकालना है, कॉन्जुगेट या संयुग्मी। मैंने अभी क्या बताया, आई की जगह आपको क्या रिप्लेस करना है, माइनस आई करना है। देखो बहुत सारे क्वेश्चन है, मुझे थोड़ा फास्टली चलना पड़ रहा है, आप धीरे धीरे इसको समझ के चलना। और ये भी आपने कर लिया और मेरी वीडियो सभी आपने देख ली तो आपके काफी अच्छे मार्क्स आ जाएंगे, ठीक है। कॉन्जुगेट या संयुग्मी कैसे निकालेंगे, z equal to minus three plus six i का मैंने अभी क्या बताया, आई की जगह क्या रिप्लेस कर देना है, माइनस आई। तो माइनस थ्री ऐसे कैसे ही रहा, आई की जगह माइनस आई रखा तो माइनस सिक्स आई। तो आई की जगह हमेशा आपको क्या रिप्लेस करना है, माइनस आई। ठीक है, अब हम बात करते हैं आगे। आगे बात करते हैं मोस्ट इंपोर्टेंट कोणांक, एम्पलीट्यूड या आर्गुमेंट। कोणांक को क्या कहते हैं? एम्पलीट्यूड भी बोलते हैं और आर्गुमेंट भी बोलते हैं, या प्रिंसिपल आर्गुमेंट भी बोलते हैं। कैसे निकालते हैं? सबसे पहले आपको समझना है, यहां पर कौन होगा? एक्स प्लस आई वाई होगा, मतलब एक्स और वाई दोनों पॉजिटिव होंगे, जेड बराबर। यहां पर क्या होगा? जेड बराबर minus x plus I Y होगा, मतलब यहां एक्स निगेटिव होगा और वाई क्या होगा? पॉजिटिव होगा। यहां पर दोनों निगेटिव होंगे, एक्स माइनस आई वाई तीसरे क्वाड, ये फर्स्ट क्वाड्रेंट, ये सेकंड, ये थर्ड, ये फोर्थ, और यहां पर कौन निगेटिव होगा? वाई निगेटिव होगा, एक्स माइनस के आई वाई। यही चार कॉम्प्लेक्स नंबर आपको दिखाई देंगे कोणांक और यानी एम्पलीट्यूड या प्रिंसिपल आर्गुमेंट निकालने के लिए। फॉर्मूला क्या होता है? थीटा को बोलते हैं हम यहाँ पर प्रिंसिपल आर्गुमेंट। थीटा को क्या बोलते हैं? प्रिंसिपल आर्गुमेंट यानी कोणांक बोलते हैं। मुख्य मुख्य क्या बोलेंगे? मुख्य कोणांक बोलेंगे। हमेशा थीटा माइनस पाई और पाई के बीच में होना चाहिए, माइनस पाई से बाहर नहीं जाना चाहिए, पाई से आगे नहीं जाना चाहिए। माइनस पाई भी हो सकता है, पाई भी हो सकता है और इसके बीच में भी आ सकता है। क्या इतनी बातें समझ में आई? तो अल्फा बराबर, अल्फा यहां पर क्या है? कोई भी एक एंगल बना रहा है, ठीक है। तो अल्फा बराबर tan inverse imaginary part of Z, क्योंकि जेड बराबर क्या होता है? एक्स प्लस आई वाई हमको देकर रखेगा वो पहले से ही। तो यहां से इमेजिनरी पार्ट ऑफ जेड कितना हो गया? यदि मैं बोलूं टेन इनवर्स मोड, मोड का मतलब मोड इसके अंदर कोई निगेटिव वैल्यू होगी तो मोड क्या कर देगा? उसको पॉजिटिव कर देगा। इमेजिनरी पार्ट ऑफ जेड कितना है? वाई है, और रियल पार्ट ऑफ जेड कितना है? एक्स है। तो tan inverse y by x. Argument कैसे निकालेंगे? प्रिंसिपल आर्गुमेंट कैसे निकालेंगे? प्रिंसिपल आर्गुमेंट निकालने का तरीका है थीटा बराबर आर्गुमेंट जेड। हमारे पास आर्गुमेंट जेड कैसे आएगा, देखना, समझने की कोशिश करना बहुत इंपॉर्टेंट है। यदि कोई कॉम्प्लेक्स नंबर पहले क्वाड्रेंट में हुआ तो जो अल्फा की वैल्यू होगी वही थीटा की वैल्यू होगी, उसी को बोलेंगे प्रिंसिपल आर्गुमेंट। यदि हमारे पास जो कॉम्प्लेक्स नंबर सेकंड क्वाड्रेंट में हुआ minus x plus I Y की फॉर्म में हुआ, तो क्या करेंगे? इस अल्फा की वैल्यू निकालेंगे। अल्फा की वैल्यू निकालने पर अल्फा की वैल्यू यहां पुट करेंगे और पाई में से उसको माइनस कर देंगे। पाई क्या होता है? ये 180 डिग्री होता है, ठीक है। ये चीजें मैंने पहले समझाई हुई है ट्रिगोमेट्रिक में, आप प्रीवियस वीडियो जरूर देख कर जाना। इसके बाद यदि तीसरे क्वाड्रेंट में जाएं तो तीसरे क्वाड्रेंट में आपको समिश्र संख्या यानी complex number minus x minus I Y मिलेगा। तो अल्फा आप यहां से निकाल चुके होंगे, आर्गुमेंट आपको निकालना है तो अल्फा में से आपको पाई को घटा देना है, यानी 180 को घटा देना है। यदि हम आते हैं चौथे क्वाड्रेंट में तो अल्फा आप निकाल चुके होंगे, बस अल्फा के सामने आपको क्या लगाना है? माइनस लगाना है। कैसे आया और किस तरीके से ये आए, ये सब थोड़ा सा आपको समझना होगा और जब भी टाइम लगेगा मैं इनको समझा दूंगा। जिस बच्चे को देखना होगा वो वीडियो पर जाकर देख सकता है, क्लास इलेवन की वीडियो को। तो यहां से मैं पहला एग्जाम्पल लेता हूं, जेड बराबर वन प्लस आई। तो यहां से रियल पार्ट ऑफ जेड कितना है? वन है, मतलब वास्तविक वास्तविक भाग जेड का कितना है? वन है। और इमेजिनरी पार्ट कौन है? आई का कोफिशिएंट कौन है? वन, वो भी वन है। तो अल्फ़ा बराबर tan inverse one by one, right? Alpha बराबर tan inverse one by one, mod positive है तो पॉजिटिव रहेगा, तो मोड हट गया पॉजिटिव के साथ। कल को यहाँ निगेटिव होता तो मोड क्या कर देता? पॉजिटिव कर देता। तो अल्फ़ा बराबर टेन इनवर्स वन आ गया। वन कम मिलता है टेन में, ये सोचना है वन कम मिलता है टेन में तो टेन फोर्टी फाइव पर मिलता है। तो टेन से टेन इनवर्स कैंसिल हुआ, अल्फ़ा बराबर कितना आया? फोर्टी फाइव आया। और देखो जरा ध्यान से, z equal to one plus i, real part भी पॉजिटिव है, इमेजिनरी पार्ट भी पॉजिटिव है, तो जो कौन से क्वाड्रेंट में पड़ रहा है? फ़र्स्ट क्वाड्रेंट में पड़ रहा है, तो जो अल्फ़ा होगा वही थीटा होगा, राइट। तो थीटा कितना आ गया? फोर्टी फाइव डिग्री, यही हमारा आंसर आ गया। तो ये था प्रिंसिपल आर्गुमेंट यानी मुख्य कोण, मुख्य कोणांक। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जेड बराबर कल को आपको one plus i upon one minus i दे दिया जाए तो आपको क्या करना है, ध्यान समझना, आपको क्या करना है, z equal to one plus i upon one minus, इसको आपको बदलना है z equal to x plus i y की फॉर्म में, ऐसे बदलना है। तो इस तरह के क्वेश्चन करने के लिए क्या करते हैं, जो हर में होता है, जो आपका डिनोमिनेटर में होता है, उसके कॉन्जुगेट से ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो माइनस आई का क्या हो गया, plus plus one plus i one plus i, तो one plus i one plus i की आपस में मल्टीप्लाई की, ए माइनस बी और ए प्लस बी का फॉर्मूला क्या होता है, a square minus b square होता है। इसको ओपन करो जरा ए प्लस बी के स्क्वायर को, ए का स्क्वायर यानी वन का स्क्वायर प्लस आई का square plus two i upon क्या आ गया, आई स्क्वायर। आई स्क्वायर की वैल्यू हम पहले से ही जानते हैं कितनी होती है, माइनस के वन, तो आई स्क्वायर की जगह यहाँ क्या रखेंगे, माइनस वन, तो वन का square one, one minus one minus one, तो कितना हो जाएगा, प्लस वन हो जाएगा, वन प्लस वन। तो आई स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन है, वन से वन कैंसिल होगा, two i by two, two से टू कैंसिल होगा, आई इसका आंसर आ गया। तो किसकी फॉर्म में आ गया, z equal to x plus i y, जहाँ पर रियल पार्ट ज़ीरो है लेकिन इमेजिनरी पार्ट कितना है, वन है। ठीक है, समझ में आ गया यहाँ तक, ओके। अब देखना जरा ध्यान से, बहुत ध्यान समझना, हमको क्या हमने हमने क्या निकाला, इसका कोणांक निकाला। कोणांक कैसे निकालते हैं देखना समझना। आई बताता है वाई को, आई का कोफिशिएंट बताता है वाई को। जब भी प्लस आई होगा, जब भी प्लस आई होगा तो थीटा यानी जो आर्गुमेंट होगा, प्रिंसिपल आर्गुमेंट, वो पाई बाई टू होगा। यदि कल को थीटा हमारा, सॉरी आई हमारा आई ना होकर माइनस आई हुआ तो आर्गुमेंट क्या आएगा, थीटा इक्वल टू माइनस के पाई बाई टू आएगा। ये आपको याद रखना है। आई आया तो आर्गुमेंट क्या आएगा, पाई बाई टू आएगा। आई माइनस में हुआ तो theta equal to minus pi by two आएगा। इसके बाद आता है कि मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स यानी प्रतिलोम कैसे निकालते हैं, इनवर्स कैसे निकालते हैं किसी भी कॉम्प्लेक्स नंबर या समिश्र संख्या का। देखिए z equal to x plus i y है, आप z का इनवर्स निकाल रहे हो ना तो z के ऊपर इनवर्स लगाओ। जैसे ही किसी चीज पर इनवर्स लगाते हैं तो वन अपॉन हो जाता है, तो x प्लस आई वाई क्या हो जाएगा, one upon x plus i y हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ से देखिए मैं एग्जांपल लिया हूं बहुत सुंदर सा, z equal to one plus i है, इसका आपको इनवर्स निकालना है, मतलब प्रतिलोम निकालना है। तो z इनवर्स बराबर क्या होगा, इसका उल्टा कर देंगे वन प्लस आई। अब बिल्कुल क्या करेंगे, इसका जो हर है, इसका जो डिनोमिनेटर है, उसको इसके कॉन्जुगेट से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे। आई का कॉन्जुगेट कितना है, प्लस है, तो इसका कॉन्जुगेट कितना हो जाएगा, प्लस का माइनस हो जाएगा। One minus i upon one minus i, one minus i की वन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो वन माइनस आई और a plus b a minus b का फॉर्मूला है तो कितना आ जाएगा, ये ये आ जाएगा ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। आई स्क्वायर की वैल्यू हमको पहले से पता है माइनस वन है, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएँगे, one minus i, i one plus one two हो गया, इसको अलग फॉर्म में लिख दिया वन बाई टू माइनस के आई बाई टू, तो किसकी फॉर्म में आ गया आई, एक्स प्लस आई वाई की फॉर्म में आ गया। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। आगे चलते हैं हम।
आगे जो इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत बार आपके सेमेस्टर में पूछा जा चुका है very most important polar form हम किसी भी कॉम्प्लेक्स नंबर की पोलर फॉर्म कैसे फाइंड करते हैं, वो हमको देखना है। किसी भी कॉम्प्लेक्स नंबर की पोलर फॉर्म कैसे, तो देखना, मान लो हमारे पास z equal to x plus i y कोई कॉम्प्लेक्स नंबर है, सम्मिश्र संख्या है, तो उसकी पोलर फॉर्म होगी z equal to r cos theta plus i sine theta. क्या होगी? Z equal to r cos theta plus i sine theta. क्या कौन सी फॉर्म होगी? पोलर फॉर्म होगी, जहाँ आर बराबर क्या होता है? Under root x square plus y square, मतलब एक्स और वाई। समझ में आया? अच्छा, ये जो आर लेते हैं हम, ये डिस्टेंस होती है। ये मान लो कोई कॉम्प्लेक्स नंबर है एक्स कोमा वाई जिससे बना हुआ है, यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस होगी, दूरी होगी, वही क्या होगी, इसका आर होगा। आर को ही बोलते हैं मॉडुलस, राइट। तो मान लो हमारे पास कल को जेड इक्वल टू वन है, तो जेड इक्वल टू वन पर बताइए मुझे, समझ कर चलना जरा, जेड इक्वल टू वन पर बताइए, यहाँ तो one plus i into zero है, यदि इसका आर निकालेंगे हम तो आर क्या होगा, वन का स्क्वायर प्लस जीरो का स्क्वायर, अंडर रूट वन का स्क्वायर, तो कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा। तो आर कितना आ गया यहाँ पर, वन आ गया, और जेड इक्वल टू वन है ही था, one equal to one into. अब मैंने पहले से ही आपको बताया था कि यदि एक्स, सॉरी वाई एक्सिस पर बताया था ना मैंने, मैं एक्स एक्सिस पर अब डिफाइन कर रहा हूं। यदि हमारा प्लस हुआ, मतलब कोई आई नहीं है उसमें, खाली वो एक नंबर है प्लस में, one two three four five कुछ भी है वो, या माइनस में वन टू थ्री फाइव कुछ भी है, यदि वो पॉजिटिव एक्स एक्सिस की तरफ हुआ तो थीटा हमेशा क्या होगा, जीरो डिग्री हुआ, और यदि वो निगेटिव की तरफ हुआ तो कितना होगा, 180 डिग्री यानी पाई होगा। समझ में आई बात? मान लो यहाँ पर one two three four five है, इधर minus one minus two minus three इस तरीके से चलता जा रहा है ये। तो यदि पॉजिटिव में हुआ तो थीटा की वैल्यू क्या होगी, जीरो डिग्री होगी, जीरो डिग्री होगी, ठीक है। तो ये आ गया हमारा पोलर फॉर्म में। कल को यदि निगेटिव में आ जाए माइनस वन, तो फिर इधर कौन सी थीटा कितना होगा, 180 डिग्री होगा, इसमें पुट कर देंगे। अच्छा, z equal to minus one लिया है तो इसका वो निकालोगे आप, आर निकालोगे तो कितना आएगा, माइनस वन का स्क्वायर प्लस जीरो का स्क्वायर, क्योंकि इधर आई इंटू जीरो है। समझ में आया? ये वन आ जाएगा तो वन का अंडर रूट वन हो जाएगा। आगे आई ये बात समझ में, यदि कल को आई दे दे तो आई का तो हम जानते हैं I z equal to I है, तो इसका आर निकालो, तो यहाँ रियल पार्ट तो जीरो है, जीरो का स्क्वायर प्लस आई का कोफिशिएंट कितना है, वन का स्क्वायर, तो फिर वन आएगा, तो यहाँ वन लिखने की जरूरत ही नहीं पड़ी, वन लिख सकते हो आप, कोई दिक्कत नहीं, लो वन लिख दिया। तो अब मैंने बताया आपको, इसमें इसमें बात कर रहा हूं मैं, ये अलग है, ये अलग है, ये अलग है, ये अलग है, ठीक है। मैं बात कर रहा हूं आई में, आई कहाँ है, वाई एक्सिस पर ऊपर की तरफ है, तो वहां क्या होता है angle pi by two, pi by two. अब आई यदि नीचे है तो एंगल क्या होगा, minus pi by two, minus pi by two. I hope आपको समझ में आया होगा। अब देखिए ये जो क्वेश्चन है कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है आपके सेमेस्टर में। पूछा गया क्या है, जेड इक्वल टू, अच्छा मैं सिर्फ आपको तरीका बता रहा हूं और ये क्वेश्चन पूछे गए हैं, और यदि इनको भी आपने कर लिया अच्छे तरीके से आज तो आपका पेपर बहुत सुंदर जाएगा। Z equal to one plus i का पोलर फॉर्म या ध्रुवीय रूप बताइए। अच्छा मुझे पता है पोलर फॉर्म का फॉर्मूला क्या होता है, z equal to x plus i y होता है, मतलब ये तो सिंपल कार्टेशियन फॉर्म है, कार्तीय रूप है। इसकी पोलर फॉर्म क्या होगी, z equal to r cos theta plus i sine theta. तो मुझे इस फॉर्म में लाना है इसको, वन प्लस आई को। सबसे पहले मैं क्या निकालूँगा? आर. आर क्या होता है? मोड जेड होता है, और मोड जेड हम पीछे पढ़ चुके हैं। रियल पार्ट कितना है? वन। इमेजिनरी पार्ट कितना है? यहाँ पर आई का कोफिशिएंट वन, वन का स्क्वायर, वन का स्क्वायर, अंडर टू आ गया, मतलब मुझे आर मिल गया। आर मिलने के बाद मुझे क्या चाहिए? मुझे थीटा चाहिए। तो थीटा कैसे निकालेंगे? पहले तो हम अल्फा निकालना सीखेंगे। अल्फा बराबर क्या आता है? Tan inverse imaginary part of z, real part of z. Imaginary part कितना आई का कोफिशिएंट वन है तो वन पुट कर दिया। रियल पार्ट कितना है? वन है तो वन पुट कर दिया। वन बाई वन, वन आ गया। मोड हटा दिया क्योंकि ये पॉजिटिव है। तो अल्फा बराबर कितना आ गया? टेन इनवर्स वन आ गया। अब कौन से क्वाड्रेंट में ये? पहले क्वाड्रेंट में वन वन, क्योंकि दोनों पॉजिटिव है, तो यहाँ जितना अल्फा होगा उतना ही थीटा होगा। तो अल्फा बराबर वन टेन फोर्टी फाइव पर होता है, टेन से टेन इनवर्स अल्फा बराबर फोर्टी फाइव आ गया, यही अल्फा थीटा होता है। तो z equal to one plus i का polar form, polar form of z equal to one plus i y क्या होगा? जेड की जगह वन प्लस आई है, r cos theta plus i sine theta, r की जगह कितना अंडर रूट टू, थीटा की जगह forty five, forty five, I hope. और फोर्टी फाइव को पाई बाई फोर भी लिखते हैं। कैसे आया पाई बाई फोर, किस तरह आया ये आप ट्रिग्नोमेट्रिक वाले lecture में देख सकते हो। तो हमने अब तक ये वाले क्वेश्चन कंप्लीट किए। अब इसके बाद आता है किसी भी कॉम्प्लेक्स नंबर का स्क्वायर रूट आप कैसे निकाल सकते हो। बहुत इंपॉर्टेंट है, इतना इंपॉर्टेंट है हद से ज्यादा। पूछा गया स्क्वायर रूट यानी वर्गमूल कैसे ज्ञात करते हैं z equal to x plus i y का। मतलब z equal to x plus i y जो आपके पास कॉम्प्लेक्स नंबर है, आपको इसका स्क्वायर रूट निकालना है। और मैं सिंपल से सिंपल इस मेथड को आपको सोल्व करके दिखाया है, ठीक है। तो आपको एक एक लाइन को बहुत ध्यान से समझना है क्योंकि ये क्वेश्चन हर बार एग्जाम में पूछा जाता है इस टाइप का। तो आपको एक टाइप समझ में आ गया तो सभी क्वेश्चन कर दोगे आप। तो z equal to हमको गिवन है, ये क्वेश्चन हमको गिवन है, हमको बोला गया z equal to पांच प्लस बारह आई, रियल पार्ट पांच है, इमेजिनरी पार्ट बारह है, वास्तविक भाग पांच है, काल्पनिक भाग बारह है, ठीक है। तो ये दिया गया, हमको क्या निकालना है, इसका स्क्वायर रूट निकालना है। चलिए भैया मुझे इसका वर्गमूल निकालना है। तो मैंने क्या किया, मैंने मान लिया, सपोज कर लिया, लेट कर लिया कि इसका वर्गमूल अंडर रूट पांच प्लस बारह आई का वर्गमूल किसके बराबर है, एक्स प्लस आई वाई के बराबर है। अब मैंने क्या किया, इस वर्गमूल को, इस स्क्वायर रूट को उधर लेकर जाएंगे तो वन बाई टू का इधर जाकर टू बन जाएगा। ये ऐसे ही चलता रहा पांच प्लस बारह आई। ए प्लस बी का तो तुमसे फॉर्मूला आता ही है, तो a square plus b square plus two a b यानी एक्स का स्क्वायर आई वाई का square plus two a b. इसके बाद एक्स स्क्वायर ऐसा कैसे ही, आई का आई स्क्वायर हो गया, वाई का वाई स्क्वायर हो गया, टू आई एक्स ऐसे लिख दिया इसको। अब देखिए एक्स स्क्वायर आई का स्क्वायर की वैल्यू कितनी होती है, आई स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन होती है, तो आई स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन, तो माइनस प्लस माइनस हो जाएगा और इधर आई। अब आप इसमें देख सकते हो जो आई से फ्री है वो एक साथ ले लिया मैंने, जैसे एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर एक साथ ले लिया और जो आई के साथ उसको अलग ले लिया, तो ये कुछ ऐसा बन गया पांच प्लस बारह i x square minus y square plus i two x y. एक प्रॉपर्टी होती है, यदि दो कॉम्प्लेक्स नंबर आपस में बराबर हैं तो उनके रियल पार्ट और इमेजिनरी पार्ट आपस में बराबर होते हैं। तो कंपेयर, कंपेयरिंग रियल और इमेजिनरी यानी वास्तविक और काल्पनिक भागों की तुलना करने पर, कंपेयर करने पर, तो वास्तविक भाग यहाँ पांच है और यहाँ ये है, तो x square minus y square equal to कितना आ गया पांच। इसको समीकरण हमने इक्वेशन सेकंड मान लिया, ये फर्स्ट समीकरण थी हमारी। इसके बाद इमेजिनरी पार्ट कौन है? आई इधर बारह है, आई इधर टू एक्स वाई है, तो two x y equal to क्या आ गया? बारह। अब आपको ये फॉर्मूला याद रखना है, ये बेस्ट फॉर्मूला आपको याद रखना है, यही काम लायक है हमारे। क्या फॉर्मूला याद रखना है आपको? X square plus Y square का पूरे का होल स्क्वायर किस किस के बराबर होता है? X square minus Y square के होल स्क्वायर के plus four x square Y square. ये आपको फॉर्मूला याद रखना है, इसी बेस पर होगा। तो X square plus Y square का होल स्क्वायर ऐसे ही रहने दिया। X square minus Y square की वैल्यू कितनी है हमारे पास? पांच है, पांच है ना, तो पांच को यहाँ चिपका है, ऊपर कौन है? स्क्वायर प्लस। अच्छा four x square Y square को कैसे लिख सकते हैं हम? टू एक्स वाई का होल स्क्वायर नहीं लिख सकते, दो दूनी चार हो जाएगा, एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर। अच्छा पांच का स्क्वायर पच्चीस हो गया और टू एक्स वाई की वैल्यू कितनी है? ये बारह है हमारे पास, टू एक्स वाई की वैल्यू तो यहाँ बारह रखा, बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस होता है, पच्चीस ऐसे कैसे कितना आ गया? वन सिक्सटी नाइन। अच्छा x square plus Y square equal to two आया वन सिक्सटी नाइन। अच्छा ये टू उधर जाएगा तो अंडर रूट बनाएगा। अब आप सोच रहे होंगे कि यहाँ तो प्लस माइनस आना चाहिए था। बाबू एक बात समझो, x square plus Y square ये भी स्क्वायर है, ये भी स्क्वायर है, और जिस चीज का भी आप स्क्वायर करते हो वो हमेशा पॉजिटिव आता है, निगेटिव तो आएगा ही नहीं आएगा वो। तो या तो ये जीरो हो सकता है या पॉजिटिव हो सकता है। तो मैंने कंडीशन लिख दिया x square plus Y square less greater and equal to zero, या तो ये जीरो के बराबर हो सकता है या जीरो से बड़ा हो सकता है, क्योंकि स्क्वायर नंबर ऑलवेज पॉजिटिव। अब देखते हैं सोल्विंग इक्वेशन सेकंड और थर्ड। आपके पास equation second x square minus square equal to five और आपके पास इक्वेशन आ गई third x square plus Y square equal to thirteen. दोनों को सोल्व किया, साथ में लिया, minus Y square plus Y square cancel हो गया, x square x square two x square equal to eighteen आ गया, एक्स स्क्वायर बराबर नाइन आ गया, एक्स बराबर प्लस माइनस के थ्री आ गया। ठीक है, तो put x equal to plus minus three in equation third में, तो ये थर्ड इक्वेशन है, तो एक्स की जगह हमने प्लस माइनस थ्री का स्क्वायर रखा, फिर वाई का स्क्वायर इक्वल टू थर्टीन। अच्छा प्लस माइनस थ्री स्क्वायर तो चाहे माइनस में हो चाहे प्लस में आना, तो क्या प्लस में ही आना है, तो तीन का स्क्वायर क्या होगा? नौ, उस नौ को इधर लेकर गए, तेरह माइनस नौ कितना हो गया? चार हो गया, वाई स्क्वायर इक्वल टू चार, तो वाई बराबर कितना आ गया? प्लस माइनस के दो। तो हैंस अंडर रूट ऑफ पांच प्लस बारह आई, ये सबसे स्टार्टिंग में पांच प्लस बारह इक्वल टू क्या लिया था? एक्स प्लस आई वाई, तो एक्स की जगह कितना है? प्लस माइनस तीन, इसकी जगह कितना है? प्लस माइनस टू आई, पूरे में से कॉमन क्या ले लिया? प्लस माइनस, तो प्लस माइनस आ जाएगा तीन प्लस टू आई। अच्छा एक बात का और आपको बेसिकली याद रखना है, कल को यदि यहां माइनस आ जाता तो तब कैसे करते? बिल्कुल सेम फॉर्मूला होता, लेकिन आपको क्या करना था? प्लस माइनस तो बाहर आएगा, लेकिन यहां पर क्या आ जाएगा? माइनस आ जाएगा। क्या इतनी बातें समझ में आई आप लोगों की? बताइए क्या इतनी बातें समझ में आई? ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। आगे जो मेथड आता है कॉम्प्लेक्स नंबर का, डी मोरियर थ्योरम। मतलब जिस बच्चे ने अब तक नहीं पढ़ाई की वो आज भी पढ़ लेगा तो तब भी उसके अच्छे मार्क्स आ जाएंगे। डी और सभी lecture देख लेगा। डी मोरियर थ्योरम क्या होती है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, कभी मोस्ट इंपोर्टेंट है, क्वेश्चन अब पूछे जा रहे हैं इससे। डी मोरियर थ्योरम या डी मोइवर प्रमेय कहते हैं इसको। देखिए क्या होती है, शुरुआत में कोस आना चाहिए, बाद में साइन आना चाहिए। Cos theta plus i sine theta की whole power n. De Moivre theorem ये कहती है कि जो भी आप किसी भी कॉम्प्लेक्स नंबर के पावर में ले रहे हो वो उसके एंगल में आ जाता है। तो एन आ गया एंगल में, एन थीटा एन थीटा, तो cos n theta plus i sine n theta.
एंड यहाँ पॉजिटिव भी हो सकता है, निगेटिव भी हो सकता है, ये बात आपको याद रखनी है। जैसे पूरे की पावर में सिक्स है, सिक्स को हम इस एंगल के साथ लेंगे और सिक्स को इस एंगल के साथ लेंगे, तो तीन दूनी तीन दूनी, तो कोस टू पाई प्लस कितना हो गया? आई साइन टू पाई। हमेशा याद रखना साइन कितनी भी पाई में आ जाए, एक पाई, दो पाई, तीन पाई, चार पाई, पांच पाई, साइन कितनी भी पाई में आ जाए, पाई फोर एक सौ अस्सी डिग्री होता है तो उसकी वैल्यू जीरो होती है। और cos two pi, two pi, four pi, six pi, eight pi, ये सभी की वैल्यू क्या होती है? वन। तो one plus i sine two pi की वैल्यू क्या होती है? जीरो। तो आई की क्रॉस जीरो, तो ये जीरो वन प्लस, तो आंसर आ गया वन आ गया। ठीक है, I hope आपकी समझ में आ रहा होगा। अब हम बात करते हैं फंक्शन पर। फंक्शन यानी फलन या एक्सप्रेशन बोल सकते हैं, व्यंजक बोल सकते हैं। ठीक है, व्यंजक। चलिए देखते हैं। एफ एक्स इक्वल टू हमको एक फलन दे दिया, एक व्यंजक दे दिया, एक पॉलिनोमियल या एक बहुपद दे दिया, आपको निकालना है एफ टू। तो मतलब सीधा सा क्या है, एक्स की जगह क्या पुट करना होगा, टू पुट करना होगा। तो एक्स की जगह टू रखा, जहां एक्स एक्स है वहां टू पुट कर दिया, माइनस टू का स्क्वायर तीन गुना टू प्लस चार, सोल्व किया तो छह आंसर आ गया। ठीक है, अब आगे एक अच्छा क्वेश्चन है। ठीक है, एफ एक्स इक्वल टू क्या है हमारे पास, एफ एक्स इक्वल टू है पांच एक्स प्लस तीन अपॉन चार एक्स माइनस पांच। आपको प्रूफ करके दिखाना है, आपको प्रूफ करके दिखाना है एफ ऑफ एफ एक्स, मतलब अब जहां एक्स था वहां पर वही फंक्शन आ गया, तो आपको प्रूफ करके लाना है एफ ऑफ एफ एक्स, यानी एफ का एफ एक्स के साथ क्या लाना है आपको, एक्स लाना है। तो यहां आराम से मैं समझाता हूं, मैंने इस एफ एक्स को ए मान लिया, मैंने इस एफ एक्स को क्या मान लिया, ए मान लिया, यानी मेरे पास जो एफ एक्स है वो ए है। यदि एफ एक्स ए है तो एफ एक्स के बराबर तो ये भी है, तो ए के बराबर ये होगा। तो सीधा सा मतलब क्या हुआ, सीधा सा मतलब ये हुआ, कल को यदि मैं, कल को यदि मैं एफ ए लिखूं, देखो यहां एक्स है तो यहां भी एक्स है, यहां भी एक्स है, कल को मैं ऐसा लिखूं सिंस, कल को मैं ऐसा लिखूं एफ ए इक्वल टू, तो जो यहां होगा वही यहां होगा और वही यहां होगा, एफ फाइव ए प्लस तीन फोर ए माइनस फाइव। अब मुझे क्या करना है, मुझे क्या करना है, इस ए की जगह क्या है, इस ए की जगह है एफ एक्स, तो जहां जहां ए है वहां एफ एक्स रख दिया, जहां जहां ए है वहां पर मैं इसी को तो पुट करूंगा ना, ए इक्वल टू पांच एक्स प्लस तीन चार एक्स माइनस, तो ए की जगह मैंने पांच एक्स प्लस तीन चार एक्स माइनस फाइव प्लस तीन एज इट इज रहा, और चार ए की जगह पांच एक्स प्लस तीन over four x minus five और ये माइनस पांच रहा। इसकी आपस में मल्टीप्लाई की, पांच की पांच के साथ पच्चीस और पांच के तीन के साथ ये एज इट इज ये ऐसे ही रहा, चार की पांच के साथ चार के तीन के साथ ऐसे रहा, इसको इधर उधर मल्टीप्लाई करके सोल्व किया और आंसर आ गया एक्स, प्रूफ हो गया। ठीक है, आई होप आपकी समझ में आया होगा। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट आगे। अच्छा, अब आता है प्रथम सिद्धांत से अवकलन, मतलब डिफरेंशिएशन ऑफ फर्स्ट प्रिंसिपल। एक क्वेश्चन पक्का आएगा, ध्यान रखना, और इसकी वीडियो मैं अपलोड कर चुका हूं, आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो। ठीक है, कि पूछा जाएगा differentiation of first principle, first principle की हेल्प से आप डिफरेंशिएशन निकालें। इंपॉर्टेंट है एफ एक्स बराबर ई की पावर एक्स का कैसे आप डिफरेंशिएशन यानी अवकलन निकाल सकते हो। एफ एक्स बराबर लॉग बेस ई एक्स का आप कैसे निकाल सकते हो, sine x tan x cos x cot x cosec x sec x, इनका आप कैसे निकाल सकते हो। मैंने पूरी वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी जो मैंने फर्स्ट प्रिंसिपल के ऊपर डाली हुई है। आप उस वीडियो को देख लेना। यदि एक क्वेश्चन आपसे आ गया तो सभी क्वेश्चन आप आराम से कर लोगे। आगे बात करते हैं हम, इंपोर्टेंट क्वेश्चन है और पूछा भी गया है। क्या है, y बराबर tan इनवर्स x का आप अवकलन बताइए, मतलब y बराबर tan इनवर्स x का आप डिफरेंशिएशन बताइए या डिफरेंशियल कोफिशिएंट बताइए या अवकल गुणांक बताइए। तो सबसे पहले हम आंसर देखते हैं इसका। Y बराबर क्या दिया हुआ मुझको, tan इनवर्स x। मैंने क्या किया, इस tan इनवर्स x को उधर लेकर गया, तो जब tan इनवर्स x इधर जाएगा तो tan y बनाएगा और इधर कौन बचेगा, x equal to tan y। अच्छा, x किसकी फॉर्म में है अब, x y की फॉर्म में है। यदि जो भी फलन, जो भी फंक्शन जिसके रूप में होता है उसी के रिस्पेक्ट में हम डेरिवेटिव करते हैं। तो y के सापेक्ष अवकलन करने पर, इंग्लिश में बोलूं differentiate, differentiate with respect to y, y के रिस्पेक्ट में अवकलन, तो y के रिस्पेक्ट में जब अवकलन कर रहे हैं, जिसके रिस्पेक्ट में करते हैं वो नीचे जाता है और जिसके लिए करते हैं वो ऊपर रहता है। तो dx upon d y equal to tan y का, टेन का क्या होता है बच्चा, टेन का होता है सेक स्क्वायर वाई, और y के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो y का कितना होगा वन। देखो अवकलन के फॉर्मूले तो आपको याद रखने होंगे। सेक स्क्वायर वाई की वन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो सेक स्क्वायर वाई आएगा, d x upon d y आएगा। मैंने क्या किया, दोनों को उल्टा कर दिया। मैं दोनों को उल्टा करूंगा तो dx upon dy का उल्टा क्या होगा, dy by D x, और सेक स्क्वायर वाई का उल्टा क्या होगा, one upon sec square y. अच्छा, सेक स्क्वायर वाई बराबर one plus tan square y होता है, ये आप लोग पढ़ चुके होंगे। Tan square y, tan, tan की जगह किसको माना, टेन वाई की जगह किसको माना हुआ है, टेन वाई की जगह एक्स को माना हुआ है। तो जहां टेन वाई है वहां एक्स पुट करेंगे तो वन प्लस एक्स स्क्वायर। तो याद रखना है आपको टेन इनवर्स एक्स का one upon one plus x square होता है। आई होप आपकी समझ में आया होगा। आगे हम जो समझने वाले हैं रूल मोस्ट इंपोर्टेंट है और चुटकियों में आंसर आपका सोल्व हो जाएगा। L hospital rule, L hospital rule क्या कहता है समझना। एल हॉस्पिटल रूल हमेशा रेशनल फंक्शन में लगता है। रेशनल बोले तो, रेशनल बोले तो ऊपर एक फंक्शन होगा, फलन होगा, नीचे एक फंक्शन होगा अपॉन में, और यहां पर लिमिट लगी होगी और वो किसी के अप्रोच में होगी, ठीक है, वो किसी के अप्रोच में होगी। तो limit x approach to a, limit x approach to a f x upon g x, इस ए की जगह कुछ भी हो सकता है, ऊपर फंक्शन होगा नीचे फंक्शन होगा। अब समझना, यदि इस ए को उठाकर इस फलन में रखें तो जीरो आना चाहिए, इस ए को उठाकर इस फलन में रखें तो जीरो आना चाहिए। यदि जीरो बाई जीरो बनता है तो आप इंडिविजुअल अलग अलग अंश और हर का क्या करोगे, अवकलन करोगे। आप भागफल मेथड नहीं लगाओगे, आप ऐसे नहीं करोगे कि नीचे हर का वर्ग, हर ऐसे कैसे ही, फिर अंश का अवकलन माइनस, वो वाला मेथड नहीं लगाओगे। इंडिविजुअल मतलब अलग अलग, एक्स के रिस्पेक्ट में आप ऊपर वाले का करोगे, फिर एक्स के रिस्पेक्ट में आप निचले वाले का करोगे, क्योंकि एक बार अवकलन बताता है डैश को। जैसे क्वेश्चन है मेरे पास, ये क्वेश्चन प्रीवियस में आया हुआ 2022 के सेमेस्टर में, ठीक है। जैसे क्वेश्चन है limit x approach to zero sine x upon x. मुझे बताइए जरा, जैसे ही एक्स जीरो की तरफ अप्रोच होगा, इस एक्स को यहां रखेंगे, साइन जीरो कितना होता है, जीरो होता है। साइन जीरो कितना होता है बाबू, साइन जीरो होता है जीरो, और एक्स क्या, एक्स की जगह जीरो रखेंगे जीरो, तो जीरो बाई जीरो फॉर्म बनी कि नहीं बनी? यदि जीरो बाई जीरो फॉर्म बनी तो एल हॉस्पिटल रूल क्या कहता है, एल हॉस्पिटल रूल कहता है आप ऊपर वाले का अवकलन करो फिर निचले वाले का करो। साइन एक्स का अवकलन कितना हो गया, कोस एक्स, और एक्स का कितना हो गया, एक्स के रिस्पेक्ट में वन, और cos x upon वन कोस एक्स और जैसे ही एक्स की जगह हम ज़ीरो रखें तो कोस ज़ीरो हमेशा क्या होता है? कोस ज़ीरो वन होता है, यही आंसर आ गया आपका। कल को टेन एक्स अपॉन एक्स भी पूछ सकता है, आप उस मेथड से भी निकाल सकते हो। देखिए नेक्स्ट मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिया है limit x approach to zero log one plus x upon x सबसे पहले मैं इसको, यदि इसकी लिमिट निकालना चाहूँगा तो मैं लिमिट की वैल्यू निकालना चाहूँगा तो मुझे ज़ीरो बाई ज़ीरो फॉर्म देखनी पड़ेगी। तो मैं यहाँ एक्स की जगह ज़ीरो रखता हूँ तो वन प्लस ज़ीरो कितना आ गया? वन। और हमेशा याद रखना लोग वन कितना होता है कैलकुलस में? लोग वन होता है ज़ीरो। याद रखना जब हमेशा कैलकुलस में बेस में ई आता है तो लोग वन की वैल्यू क्या होती है? ज़ीरो। ठीक है, ये ज़ीरो हो गया ऊपर वाला लोग वन, एक्स की वैल्यू तो पहले से ही ज़ीरो है क्योंकि ज़ीरो रखा है हमने, वन प्लस ज़ीरो वन और लोग वन की वैल्यू ज़ीरो, ज़ीरो बन गया। अब एक्स की जगह ज़ीरो रखें फिर ज़ीरो, तो अब ज़ीरो बाई ज़ीरो फॉर्म बन गई ना, तो एल हॉस्पिटल रूल अप्लाई कर देंगे। तो लोग एक्स का क्या होता है? लोग एक्स का होता है वन अपॉन एक्स, लेकिन एक्स की जगह यहाँ तो वन प्लस एक्स है, तो one upon one plus x, x का अवकलन कितना होता है? वन होता है। एक्स की जगह हम क्या पुट करेंगे? ज़ीरो, तो वन प्लस ज़ीरो वन और one by one one, one का वन बाई वन वन हो गया। ठीक है, तो आई होप आपकी समझ में आया होगा ये। नेक्स्ट आगे हम बात करते हैं, ये यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं हर सेमेस्टर में। यदि y equal to f x की पावर जी एक्स हो, मतलब इसका सीधा सा मतलब ये है कि फलन की पावर फलन हो, function to power function, function की पावर फ़ंक्शन हो, फलन की पावर फलन हो, तो आपको डिफरेंशियल यानी अवकलन निकालना है। कैसे निकालोगे? बहुत आसान मेथड है। आपको दोनों साइड में लॉग लेना है, आपको एल ओ जी लॉग लेना है, taking log on both side, दोनों पक्षों का लॉग लेना है। तो लॉग की मल्टीप्लाई लॉग वाई, लॉग यहाँ आ गया log f x, log f x upon g x, बिल्कुल सामने इसके क्या लगा देना है? लॉग लगा देना है। और आपने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा लॉग एम की पावर एन, लॉग एम की पावर एन क्या होता है? एन बाहर ले लेते हैं तो कितना आता है? एम, एन बाहर आ गया तो एन लॉग एम। तो अब क्या करेंगे भैया, यहाँ से देखो लॉग एम की पावर एन है तो एन बाहर आ जाएगा जो पावर में, तो जी एक्स पावर में है ये बाहर आ गया, तो g x log f x बचा। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएट करेंगे। लॉग वाई का क्या होता है, लॉग वाई का डेरिवेटिव होता है एक्स के रिस्पेक्ट में वन अपॉन वाई, और वाई का क्या होता है d y by d x, क्योंकि वाई डिपेंडेंट है एक्स इंडिपेंडेंट है, तो डी बाई डी एक्स लगाएँगे हम g x log f x. ये पहले वाला फ़र्स्ट फ़ंक्शन हो गया, दूसरे वाला सेकंड फ़ंक्शन हो गया। इस y को उधर ट्रांसफ़र करेंगे और इस y को इधर मल्टीप्लाई कर देंगे, y आ गया डी बाई डी एक्स, तो पहला फलन ऐसे कैसे, दूसरा ऐसे कैसे। अब क्या करेंगे, इसका फॉर्मूला क्या होता है, यदि दो फलन प्रोडक्ट में हो, दो फ़ंक्शन प्रोडक्ट में हो, तो उनको कैसे करते हैं, पहला फलन ऐसे कैसे ही, दूसरे का डेरिवेटिव, दूसरे का अवकलन, फिर इसके बाद दूसरा ऐसे कैसे ही, दूसरा ऐसे कैसे ही into d by d x पहले का अवकलन। तो क्या बात समझे, क्या बात समझे, पहला फलन, पहला फ़ंक्शन ऐसे कैसे ही, दूसरे का एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव, फिर दूसरा ऐसे कैसे ही, पहले का एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव। ये होता है दो प्रोडक्ट का रूल। अब देखिए क्वेश्चन बहुत शानदार है, आपको बहुत ध्यान समझना है। Y इक्वल टू कितना है हमारे पास, y इक्वल टू है x की पावर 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 x की पावर, मतलब यदि कोई फलन x की पावर x की पावर x की पावर x की पावर में है, चलता ही जा रहा है, x की पावर x की पावर x की पावर x की पावर इनफाइनाइट तक, अनंत तक चलता रहा है, चल रहा है, तो मुझे dy by D निकालना है। तो आप जरा ध्यान से समझ कर देखो, इसको फील करके देखो।
X की पावर x है, फिर x की पावर x है, ये x तो एज इट इज रहा, तो ऊपर x की पावर x की पावर x की पावर, यही तो y है भाई, यहां से ही तो y स्टार्ट हो गया, तो x ऐसा कैसे ही y आ गया, y इक्वल टू x की पावर y। अभी मैंने आपको बताया यदि फलन की पावर फलन हो तो हम क्या करते हैं, log लेते हैं। तो by taking log on both side, by taking log on both side, दोनों पक्षों का लघुगुणक करने पर, तो दोनों पक्षों का लघुगुणक करेंगे तो log y और log x की पावर y, y बाहर आ जाएगा, y log x आया। अब differentiate with respect to x, x के रिस्पेक्ट में log y का क्या होगा, वन अपॉन वाई होगा, और y का क्या होगा, dy by D x होगा। अब dy by D x ही तो अवकलन है हमारा, तो इसके सामने dy by D x लगा देंगे, y log x ऐसे कैसे ही। अब समझना देखो, ये तो एज इट इज रहा, पहला फलन ऐसे कैसे ही y log x का होता है वन अपॉन एक्स प्लस दूसरा फलन log x ऐसे कैसे ही y का होता है dy by D x. यहां तक बताओ समझ में आया क्या? अब जरा ध्यान से देखना, यहाँ dy by D x है, यहाँ भी dy by D x है, dy by D x वाले एक साथ ले लो, तो इसको उठाकर जब मैं इधर लाऊंगा तो ये प्लस इधर माइनस हो जाएगा, तो one by y d y by d x minus log x d y by d x. इधर कौन बचा, y बाई एक्स बच गया। इसके बाद हमने क्या किया, d y by d x common है तो उसको बाहर निकाल दिया, one by y minus log x बचा, इधर वाई बाई एक्स बच गया। इसके बाद हम क्या करेंगे, वाई की इधर मल्टीप्लाई करेंगे। हमने क्या किया, ये थोड़ा सा गलती सा हो गया ना, यहाँ से थोड़ा सा ऐसे नहीं होना चाहिए था ये, <clears throat> मैं देख लेता हूं इसको एक सेकंड। हाँ जी देखिए हमने क्या किया, y की इधर मल्टीप्लाई की, देखो y की इधर मल्टीप्लाई की तो यहाँ y आएगा, one minus y log x, इसको सही कर लेना। y की जब इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, वन माइनस के y log x upon y आ जाएगा, one minus y log x upon y आ जाएगा, और d y by d x ऐसे ही वाई बाई एक्स। इसके बाद d y by d x ऐसे रहा, इस पूरे को इसके नीचे लेकर आएंगे तो y by x one minus y, one minus y log x upon y, बाहर बाहर वालों की मल्टीप्लाई की, अंदर अंदर वालों की मल्टीप्लाई, तो बाहर बाहर वाले में कौन हो गया वाई स्क्वायर, अंदर अंदर वाले में कौन हो गया एक्स, वन माइनस यहाँ आ जाएगा y one minus y log x. ठीक है, तो आपको इसको ध्यान रखना है। तो ये क्वेश्चन थे आपके, आगे भी चलते हैं। कल को यदि और क्वेश्चन दे दिया जाए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बोला गया if y equal to under root x plus under root x plus under root x plus and so on, then prove that this two y minus one d y by d x equal to one. हमको ये प्रूव करना है कि two y minus one d y by d x equal to one. आप जरा एक बात फील करके देखो, वाई इक्वल टू ये अंडर रूट पहले वाला एज इट इज रखना है आपको, पहले वाला अंडर रूट आपको एज इट इज रखना है, ये एक्स भी आपको ऐसे रखना है प्लस, लेकिन इसके बाद आप देखो ये, ये वाला कौन है इतना, यही तो वाई है, ये पूरा यहां से लेकर यहां तक आगे का वाई है, तो x प्लस वाई आ गया। दोनों का हमने स्क्वायर किया तो दोनों पक्षों का स्क्वायर कर दिया, वर्ग कर दिया, तो y का square y square, under root हट गया स्क्वायर करने पर। Differentiate with respect to x, देखो d की पावर x और x की पावर n का क्या फॉर्मूला होता है, n x n minus one, एक कम हो जाता है पावर को बाहर लेने पर, तो differentiate with respect to x कितना आ जाएगा ये, वाई स्क्वायर का क्या हुआ टू वाई, टू बाहर आया, टू में से एक कम हुआ तो वाई की पावर वन। अब वाई का भी तो करेंगे d y by d x, x का कितना होता है, एक्स का हमेशा याद रखना एक्स के रिस्पेक्ट में वन होता है, वाई का कितना होगा d y by d x. अब d y by d x और d y by d x एक साथ ले लिए, इधर कौन बचा वन, इन दोनों में से d y by d x common ले लिया तो कितना बचा two y minus one d y by d x equal to one. यही प्रूव करना था। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन था जो एग्जाम में बार बार पूछा जाता है। अच्छा, अब बात करते हैं, ये भी क्वेश्चन कहीं कहीं बार पूछे जा रहे हैं, सक्सेसिव डिफरेंशिएशन। सक्सेसिव डिफरेंशिएशन का मतलब क्या होता है, लगातार अवकलन करिए आप जितनी बार पूछता है। तो d y by d x को अपन वाई वन भी बोलते हैं, वाई डैश भी बोलते हैं। एक बार अवकलन करने पर हम वाई वन कहते हैं, या वाई डैश बोल दो, या डी वन बोल दो, या डी वन, डी की पावर वन बोल दो। इसके बाद d two y by d x square इसको बोलते हैं दोबारा से अवकलन करने पर, तो d two y by d x square को वाई टू भी कहते हैं, वाई डैश भी कहते हैं, डी टू भी कहते हैं, डी का स्क्वायर भी कहते हैं। तीन बार अवकलन करने पर d three y by d x cube को वाई थ्री भी कहते हैं, वाई ट्रिपल डैश भी कहते हैं, डी थ्री और डी की क्यूब भी कहते हैं। ठीक है, तो चलिए हम इंपोर्टेंट क्वेश्चन करते हैं जो कि आपके सेमेस्टर में आया हुआ है। y equal to a x square plus b x plus c ये दिया हुआ है। मुझे क्या निकालना है, d two y by d x square, मतलब मुझे दो बार डेरिवेटिव करना पड़ेगा एक्स के रिस्पेक्ट में। तो differentiate with respect to x, तो वाई का कितना हो गया, d y by d x हो गया। ए एक्स स्क्वायर, ए तो कॉन्स्टेंट है, इस पर तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। एक्स स्क्वायर का क्या होगा, टू बाहर आ जाएगा, टू में से एक कम हो जाएगा, तो कितना आ गया टू ए एक्स। और एक्स का क्या होता है, एक्स का होता है आपका अवकल एक होता है, तो एक बी की क्रॉस के बी की वन के साथ मल्टीप्लाई करें बी आएगा, और सी क्या है, कांस्टेंट है, कांस्टेंट का अवकलन क्या होता है, डिफरेंशिएशन जीरो होता है, तो ये आ गया। अगेन फिर differentiate with respect to x, तो d y by d x का क्या होगा, d two y by d x square, x का कितना होता है वन, तो टू ए, बी का कितना होगा जीरो, तो यही आंसर है। अब आगे जो क्वेश्चन पूछा गया मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट है, बोला गया है कि if y equal to a cos n x plus b sine n x, prove that d two y by d x square plus n y equal to zero. मुझे बताइए, कल को एन की जगह चार दे दे, सात दे दे, बारह दे दे, एम दे दे, पी दे दे, क्यू दे दे, तो आपको एन की जगह रिप्लेस ही तो करना है, और सेम तो यही है। तो सॉल्यूशन क्या है, y equal to a cos n x plus b sine n x, इसको इक्वेशन फर्स्ट मान ली। मुझे कितने टाइम डेरिवेटिव करना है, दो बार डेरिवेटिव करना है, और ये प्रूव करके लाना है। देखना, differentiate with respect to x, x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट, वाई का कितना होगा d y by d x, अच्छा ए तो कांस्टेंट है वो तो एज it is. कोस का क्या होता है, कोस का होता है माइनस के sine n x, cos n x का क्या होगा, कोस का क्या होता है माइनस के साइन होता है, लेकिन एंगल में कौन है, एन है, तो एन एज इट इज रहेगा। अब एन एक्स का भी तो होगा, एन तो कांस्टेंट है, एक्स का कितना होगा वन होगा, तो एन एक्स का कितना डेरिवेटिव होगा एन होगा, वो एन मैंने बाहर ले लिया। ठीक है, सेम बी ऐसे कैसे, साइन एन एक्स का क्या होगा, कोस एन एक्स होगा, क्योंकि साइन का डेरिवेटिव प्लस में होता है कोस एन एक्स, और एन एक्स का कितना होगा एन होगा, क्योंकि एक्स का वन हो जाएगा, तो ये आ गया। Again differentiate with respect to x, again करेंगे तो d y by d x का d two y by d x square होगा, और यहां पर बताइए साइन एन एक्स का क्या होगा, कोस एन एक्स होगा, और एक एन फिर आएगा तो एन एन कितना हो जाएगा? एन स्क्वायर हो जाएगा। तो माइनस के n square a cos n x हो गया। फिर कोस एन एक्स का करेंगे, कोस का क्या होता है? माइनस के साइन होता है, लेकिन एन एक और आएगा तो कितना हो जाएगा अब? एन ये है और एक और एन है तो minus b n square sine n x. मुझे बताओ इनमें कौन कॉमन है? इनमें minus n square minus n square common है। बाहर ले लिया a cos n x plus b sine x. अच्छा मुझे बताओ ये ही कौन है? यही तो वन वाई है। A cos n x plus b sine x यही तो वाई है। तो यहाँ वाई रखेंगे, minus n square y, minus n square y को इधर शिफ्ट करेंगे तो plus n square y, hence prove हो गया। क्या बातें समझ में आई यहाँ तक? आगे देखते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही ज्यादा, देखना जरा। क्वेश्चन बोला गया है if y equal to tan inverse x का whole square, to prove that tan inverse x का होल स्क्वायर दे दिया गया और प्रूफ पूछा है कि वन प्लस एक्स स्क्वायर का whole square y two plus two x one plus x square y one minus two equal to zero. तो सबसे पहले हम इसका सोल्यूशन देखते हैं। Y equal to tan inverse x का होल स्क्वायर, ये क्वेश्चन दे दिया मुझे, तो मुझे कितने टाइम डेरिवेटिव करना है? वाई टू का मतलब क्या है? D two y by d square, मतलब दो बार डेरिवेटिव करना है। तो एक बार करते हैं पहले differentiate with respect to x, तो वाई का क्या होगा? D y by d x. ये टू बाहर आएगा, टू जैसे ही बाहर आएगा टू में से एक कम हो जाएगा, तो टू बाहर आया, बचा कौन? टेन इनवर्स एक्स। अब इस टेन इनवर्स एक्स का भी तो करेंगे d by d x equal to tan inverse x. और मैं पहले ही से बता चुका हूं टेन इनवर्स एक्स का अवकलन क्या होता है एक्स के रिस्पेक्ट में, derivative one by one plus x square. इस one by one plus x square की मल्टीप्लाई इधर कर दी तो one plus x square d y by d x बचा, इधर टू टेन इनवर्स एक्स बच गया। अगेन डिफ्रेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू एक्स की, तो वन प्लस एक्स स्क्वायर ऐसे कैसे ही रहा, d y by d x का कितना होगा? D two y by d x square होगा, प्लस दूसरा फंक्शन ऐसे d y by d x ऐसे कैसे ही रहा, वन का क्या होगा? जीरो, और एक्स स्क्वायर का कितना होगा? टू एक्स, तो ये हो गया। और टेन इनवर्स एक्स का क्या होता है? Two by one plus x square. अच्छा आप समझो, इस वन प्लस एक्स स्क्वायर की इधर मल्टीप्लाई करो तो one plus x square one plus x square square हो गया, d two y by d x square ऐसा कैसे। अब इसकी मल्टीप्लाई इधर भी तो होगी, two x d y by d x one plus x square equal to two. अच्छा d two y by d x square को क्या लिख सकते हैं? Y two. D y by d x को क्या लिख सकते हैं? Y one. Two x one plus x square y one और टू को इधर लाएंगे माइनस टू, तो प्रूफ हो गया। ठीक है, क्या समझ में बातें आ रही है? अब देखो और अच्छा क्वेश्चन है, y इक्वल टू ई की पावर, देखो ई की पावर में चल रहा है, ई की पावर x प्लस ई की पावर x प्लस ई की पावर x प्लस प्लस। मुझे जरा एक बात बताइए ध्यान से, ये अगले वाली सीरीज आपको y नहीं दिखाई दे रही, ई की पावर x तो ऐसे कैसे प्लस ये कौन है? Y है ना ये, तो ई की power x plus y equal to equal to y equal to e की पावर x प्लस वाई आ गया। अब e की पावर a की पावर m n, a की पावर m प्लस एन को क्या लिख सकते हो? a की पावर m इंटू ए की पावर n लिख सकते हैं। तो ऐसे ही मैंने y इक्वल टू ई की पावर x इंटू ई की पावर y लिखा। मुझे ये प्रूव करके लाना है बच्चा, तो डिफ्रेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू x, एक ही बार डेरिवेटिव करना है, तो y का कितना होगा? dy by d x. अब देखो यहां पर आपको दो फंक्शन दिखाई दे रहे हैं, पहला फलन, दूसरा फलन, पहला फ़ंक्शन, दूसरा फ़ंक्शन, तो इसको ऐसे ही करेंगे। तो क्या आएगा भाई, देखना जरा, ई की पावर एक्स ऐसा कैसे ही, ई की पावर, ई की पावर एक्स ऐसे कैसे ही हुआ, और ई की पावर का तो ई की पावर ही होता है, तो ई की पावर y लिख दिया। अब y का भी तो करेंगे, तो y का कितना होगा, dy by d x plus, अब e की पावर y ऐसा कैसे, e की पावर x का x के रिस्पेक्ट में करेंगे तो e की पावर x होगा और x का कितना होगा, वन होगा। अब देखिए a की पावर m इंटू ए की पावर n, तो क्या होगा, आधार बराबर है, बेस इक्वल है, तो दोनों जुड़ जाएँगे, e की power x plus y, dy by d x ऐसे ही रहा, इसको भी e की पावर x प्लस वाई लिख देंगे। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं, दिक्कत ठीक है। अब समझिए e की पावर x प्लस वाई कौन है, y है भैया, तो e की पावर x प्लस वाई की जगह, e की पावर x प्लस वाई की जगह क्या रख दिया, y रख दिया, dy by d x ऐसे ही रहा, e की पावर x प्लस वाई की जगह क्या रख दिया, y रख दिया। अच्छा मैंने इसको क्या किया, मैंने इसको क्या किया, y रख दिया यहाँ पर, dy by D x रखा, इसको मैं इधर खिसका दिया, तो प्लस का इधर क्या हो गया, माइनस, और ये e की पावर x प्लस वाई कौन है, y है, इससे इसकी जगह y है ना, e की पावर x प्लस वाई की जगह y है, ये हो गया। यहाँ से dy by d x common है, तो one minus y dy by d x common लिया, y बच गया, तो dy by d x बराबर क्या आएगा, y upon one minus y, proof हो गया। यदि अब भी समझ में ना आ रहा हो तो आप व्हाट्सएप पर मैसेज कर देना, मैं इसको और अच्छे तरीके से समझा दूँगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास, ठीक है, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन लिए हुए हैं मैंने। अब देखना जरा ध्यान से, पांचवा क्वेश्चन, इफ एक्स की power y equal to e x minus y to prove that d y by d x y log x x one plus log x. इसको आप देख सकते हो, आप देख लेना, मैंने इस तरीके से बहुत सारे क्वेश्चन आपको समझा दिए हैं, ठीक है। इसमें थोड़ी सी ये मेन बात है, ये जो x माइनस वाई है, इस x माइनस वाई की जगह मैंने यहाँ पर y log x रखा है, यहाँ पर y log x और नीचे x ऐसे ही रहा, तो आप इसको देख लेना। नेक्स्ट हम जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो स्लोप ऑफ अ लाइन, बहुत इंपॉर्टेंट है। एक लाइन की स्लोप कैसे निकाली जाती है, एक लाइन की एक रेखा की ढाल कैसे निकाली जाती है, तो उसको आपको याद रखना है। मान लो कोई पॉइंट है, किसी बिंदु पर कोई पॉइंट है एक्स कोमा वाई वन, उस पर आपको स्पर्श रेखा की ढाल या प्रवणता निकालनी है। मतलब इंग्लिश में slope of a line on a point, आपको एक लाइन की स्लोप निकालनी है किसी पॉइंट पर, तो पॉइंट है एक्स वन वाई वन, तो आपको क्या करना है, उसी, उसी रेखा की, उसी कर्व की आपको dy by D x निकालना है। उसी dy by D x को क्या बोलते हैं, एम बोलते हैं, और उस dy by D x में आपको क्या रखना है, एक्स वन वाई वन की वैल्यू रखनी है, और dy by d x tan theta होता है। यदि एक्स अक्ष के साथ कोई लाइन कोई एंगल बना रही हो तो उससे जो टेंजेंट होती है एम बराबर टेन थीटा, वही क्या होती है, उस लाइन की टेंजेंट होती है। तो फॉर्मूला क्या याद रखना, एम बराबर dy by d x x one y one. जैसे y इक्वल टू तीन एक्स स्क्वायर है, इसको आपको क्या निकालना है, पूछा गया है कि इसकी स्पर्श रेखा की प्रवणता ढाल बताइए, slope of a line on a point पर बताइए। तो क्या करेंगे, एक बार अवकलन करना है dy by D x का, differentiate with respect d y by d x कितना होगा, दो बाहर आया, तीन दूनी छह, एक बच गया, तो यही क्या है इसकी स्लोप ऑफ ए लाइन है। कल को ये किसी पॉइंट पर पूछ ले, मान लो ये थ्री टू पर पूछ लिया इसने, तो हम क्या करेंगे d y by d x और यहाँ पर क्या लगाएँगे थ्री कोमा टू, मुझे बताओ ये एक्स की वैल्यू है वाई की वैल्यू है, तो छह क्रॉस कितना आ जाएगा तीन, तो छह अट्ठारह इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। यहाँ तक समझ में आया आपका।
आपको देखिए, अब बहुत इंपॉर्टेंट है और ये भी पूछेगा देखो इक्वेशन ऑफ़ ए टेंजेंट टेंजेंट क्या होती है? टेंजेंट टेंजेंट की इक्वेशन टेंजेंट मतलब स्पर्श रेखा की समीकरण। इक्वेशन ऑफ़ टेंजेंट स्पर्श रेखा का समीकरण on a point x one y one P पर। देखना जरा ध्यान से, ये मेरे पास कोई कर्व है, ये दिया गया होगा आपको क्वेश्चन में, y बराबर एफ़ एक्स इसका कोई पॉइंट पी है और हमेशा टेंजेंट या स्पर्श रेखा एक पिंटू, एक एक पॉइंट से होकर गुजरती है। हमेशा ये कोई हमारे पास क्या है, कर्व है, y equal to f x curve है, इस कर्व पर एक पॉइंट है, उस पॉइंट से गुजरने वाली एक लाइन, उसी पॉइंट से, उसी पॉइंट को टच करने वाली लाइन, यही होती है स्पर्श रेखा। तो मुझे स्पर्श रेखा का समीकरण चाहिए। अब दूसरी बात, इस पर एक अभिलंब, एक नॉर्मल ड्रॉ कर दिया जाए तो ये अभिलंब की समीकरण होगी, तो दोनों पूछे जाते हैं। तो पहले स्पर्श रेखा का समीकरण निकालते हैं, इक्वेशन ऑफ़ टेंजेंट किस पॉइंट पर, एक्स वन वाई वन पर, तो कितना आएगा, y minus y one equal to d y by d x, किस पर पॉइंट पर, एक्स वन वाई वन पर, x minus y. Equation of normal क्या होती है, मतलब हिंदी में बोले अभिलंब का समीकरण, तो y y minus y minus y one equal to minus one upon d y by d x, मतलब d y by d x करने के बाद आपको माइनस वन बटे कर देना है, माइनस वन अपॉन कर देना है, और एक्स माइनस वाई ऐसा कैसे। जैसे कि क्वेश्चन समझना आप बहुत ध्यान से, एक सर्कल है कोई वर्थ है, x square plus y square equal to twenty, मान लो इस सर्कल का कर्व है कोई वक्र है इस तरह का, सर्कल तो ऐसे बनता है जो जीरो जीरो से जा रहा हो, लेकिन इस तरीके से अब इसको एक लाइन टच करके जाती है, पहले उस स्पर्श रेखा का समीकरण बताना मतलब इक्वेशन ऑफ टेंजेंट बतानी है, फिर हमको इक्वेशन ऑफ नॉर्मल बतानी मतलब अभिलंब का समीकरण बताना है इसी पॉइंट पर। तो सबसे पहले देखिए मुझे दिया है x square plus y square equal to बीस, मुझे निकालना है सबसे पहले d y by d x, क्योंकि जरूरत किसकी है, d y by d x की जरूरत है। तो यहाँ देखिए differentiate with respect to x, तो एक्स स्क्वायर का कितना होगा, टू एक्स होगा, टू बाहर आ जाएगा, वाई स्क्वायर का कितना होगा, टू वाई होगा, और वाई का कितना होगा, d y by d x equal to zero. अच्छा दो यहाँ भी यहाँ भी, तो दो को कॉमन लेकर इसके लाइन लाएँगे नीचे, तो जीरो बाई टू जीरो, तो x plus y d y by d x, x को उधर ले जाएँगे तो माइनस एक्स, और वाई को इसके नीचे लाएँगे तो d y by d x बराबर माइनस एक्स वाई आ गया। मुझे इस उस रेखा की, उस लाइन की, इस लाइन की मुझे स्लोप निकालनी है, ढाल निकालनी है, तो d y by d x में क्या करूँगा, d y by d x में किस पॉइंट को रखूँगा, टू फोर को रखूँगा, तो जहाँ एक्स होगा वहाँ टू रखूँगा, जहाँ वाई होगा फोर, तो एक्स की जगह टू है, वाई की जगह फोर है, तो माइनस वन बाई टू, ये क्या आ गई, ये किसी लाइन की स्लोप आ गई। लेकिन मुझे तो उस उस लाइन की, उस टेंजेंट की मुझे तो इक्वेशन बतानी है। इक्वेशन मैंने आपको बताया क्या है, क्या होती है, y minus y one, equation of tangent y minus y one d y by d x, x one y one और एक्स माइनस एक्स वन। तो वाई वन की जगह कौन है बच्चा, वाई वन की जगह फोर है, तो यहाँ पर फोर रख दिया। D y by d x, x one y one कौन है, माइनस वन बाई टू है, एक्स वन की जगह कौन है, एक्स वन की जगह टू है, ठीक है, यहाँ रख दिया। इसको सोल्व कर लिया इक्वेशन को, दो की इधर मल्टीप्लाई की, दो चौका आठ, माइनस एक्स माइनस के अंदर मल्टीप्लाई करी, माइनस एक्स को उधर ले गए तो एक्स ये पहले से ही प्लस है, माइनस आठ को उधर ले गए तो टेन बन गया। अब स्लोप ऑफ ए नॉर्मल, अब नॉर्मल की स्लोप कैसे निकालेंगे वो मैं भी बताता हूँ। अभिलंब का ढाल कैसे निकालते हैं, अभिलंब की प्रवणता कैसे निकालते हैं, आपको क्या करना है, d y by d x तो आप पहले से निकाल चुके हो, माइनस वन अपॉन करना है, तो माइनस वन अपॉन इसकी वैल्यू तो पहले से पता, minus one by two, minus से माइनस कैंसिल, टू ऊपर चला गया, टू आ गया।
अब मुझे इक्वेशन ऑफ नॉर्मल की बतानी है, नॉर्मल की इक्वेशन बतानी है, मतलब अभिलंब का समीकरण बताना है। तो कैसे करेंगे? ये तो ये तो फॉर्मूला मैंने बताया, वो y minus y one equal to minus one by d y by d x, x minus x one. Y one की जगह चार है, minus one by d y by d x को पहले ही सोल्व कर चुके हैं two, x minus x one, x one की जगह टू है, आपस में मल्टीप्लाई करना, इस तरह की इक्वेशन कोई बन जाएगी। तो आई होप आपकी समझ में आया होगा। इसके बाद हम बात करते हैं एक आंशिक भिन्न का। एक बच्चे ने क्वेश्चन पूछा था कि sir one upon one plus x cube का पार्शियल फ्रैक्शन क्या होगा, आंशिक भिन्न क्या होगी। तो आप जानते हो ना, आप ये जानते हो कि A cube plus B cube का फॉर्मूला क्या होता है, ए प्लस बी और A square minus A B plus B square, ये फॉर्मूला होता है। तो हमने क्या किया, वन प्लस एक्स क्यूब को one cube plus x cube रखा और वन प्लस एक्स फिर one plus x square minus x, जहां ए की वैल्यू वन है, बी की वैल्यू एक्स है, या ए की वैल्यू एक्स है, बी की वैल्यू वन है। अच्छा, इसको हमने एक्स प्लस वन लिखा और फिर x square minus x plus one लिख दिया, इसको उठाकर यहां लाए। अब मुझे बताओ, जो रेखिक होता है, जो लीनियर होता है उसको अलग से लेते हैं, लेकिन जो क्वाड्रेटिक होता है उसको बी एक्स प्लस सी लेते हैं। ये कैसे लिए हमने, मैंने पूरे के टोटली बहुत सारे क्वेश्चन कराए हुए हैं, आप प्ले लिस्ट में जाकर उसको देख सकते हो आराम से, वो सब कुछ आपकी समझ में आ जाएगा। फिर हमने क्या किया, वन इधर इसकी मल्टीप्लाई करी x plus one x square, इधर इसकी तो एक्स प्लस वन से ये, ये पूरा सोल्व करके मैंने यहाँ पर दिखा दिया आंसर, आपकी समझ में आराम से आ जाएगा इक्वेटिंग कांस्टेंट टर्म जो मैंने किया हुआ है। बाकी आप प्रीवियस देख सकते हो उसमें, ठीक है। तो <clears throat> आपको क्या क्या तैयार करना है, आपको क्रैमर रूल का क्वेश्चन तैयार करना है, मैं वीडियो में दे चुका हूं, उसको आपको कर लेना है बहुत अच्छे तरीके से, वीडियो में मैं पढ़ा चुका हूं, आपको कर लेना है क्रैमर रूल, ठीक है। बाकी इसके बाद आपको इनवर्स निकालना आना चाहिए। एक सेट से आता है समुच्चय से क्वेश्चन, मैंने आपका पेपर उठाया हुआ है, ये पेपर है आपका, ये देखिए डिप्लोमा सेमेस्टर एग्जाम 2022, ठीक है। ये पेपर है आपका, इस पेपर को मैं शाम को आपको वीडियो मिलेगी सात आठ बजे, तो इस पेपर को मैं सोल्व करा दूंगा साथ में लाइव में। तो ये बहुत अच्छा पेपर है, इसमें से भी आपको मिल जाएगा क्वेश्चन, ठीक है। तो इन क्वेश्चनों को भी मैं साथ साथ में सबको सोल्व करा दूंगा, राइट। तो इतना कर लीजिए, आपके लिए सफिशिएंट होगा और वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट मैंने आज के जो lecture बताए, आप इन सभी वीडियो को देखिए, तभी आपकी समझ में आ जाएगा, अच्छे मार्क्स आपके आ जाएंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स, यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के पास शेयर कीजिए और ज्यादा से ज्यादा हमको सपोर्ट कीजिए। मिलते हैं इवनिंग टाइम में, इस पेपर को मैं सोल्व कराऊंगा, ठीक है ना, इस पेपर को मैं सोल्व कराऊंगा। और अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि आपको नेक्स्ट जो आपका सेमेस्टर टू है उसमें भी आपका Mathematics होना है, तो उसको मैं स्टार्टिंग से ही, जैसे आपके पेपर खत्म हो गए तभी से मैं उसको पढ़ाना स्टार्ट कर दूंगा यूट्यूब पर फ्री, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू।